Hlw friends, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों की कमेंट्स के जवाब देना चाहती हूँ। आप ऐसे बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि हीलिंग कैसे होती है, प्रोटेक्शन शील्ड कैसे बनाई जाती है, ठीक है, और अनलॉक कैसे होती है, फिर अनलॉक कैसे होती है, ठीक है। तो आपके ही सवालों के जवाब देना चाहती हूँ। पहले तो फ्रेंड्स, आपने कहा था फियर का इशू कैसे हील किया जाता है, एंगर का इशू कैसे हील किया जाता है, ये सारे इश्यूज़ किस तरीके से हील किए जाते हैं, ठीक है। तो इन सभी सवालों के जवाब मैं इस वीडियो के ज़रिए आप लोगों को देना चाहती हूँ, ठीक है। पहले तो फ्रेंड्स, प्रोटेक्शन शील्ड का यूज़ कैसे करते हैं। प्रोटेक्शन शील्ड का यूज़ फ्रेंड्स आप लोगों को पहले तो भोजन करते वक्त, रेस्ट टाइम में, और अगर मेडिटेशन टाइम में मेडिटेशन कर रहे हैं तो आपको यूज़ करनी होती है प्रोटेक्शन शील्ड, ठीक है। वो भी अगर आपको ऐसा फील हो रहा है कि यस आपकी एनर्जी लॉस्ट हो रही है या फिर आप पे नेगेटिव एनर्जी अटैक्स हो रहे हैं। एनर्जी अटैक्स नहीं होते फ्रेंड्स, एक्चुअल में मैंने आपको पहले भी बताया है, ये आ, ऐसा होता है कि आपकी ऑरा में एंट्री करने की कोशिश की जाती है, ठीक है, डिस्टर्ब करने की कोशिश की जाती है आपकी एनर्जी को, ये चीज़ होती है। तो प्रोटेक्शन शील्ड का यूज़ कैसे करते हैं फ्रेंड्स, आइज़ क्लोज़ कीजिए, ठीक है, योगावस्था में बैठिए, आइज़ क्लोज़ कीजिए। देन उसके बाद इमेजिन कीजिए एक बबल है, ठीक है, वो बबल आप, आप जब योगावस्था में बैठते हैं तो आपसे एक हथेली या एक हाथ ऊपर है, ठीक है, ऊपर उतना बड़ा है वो सर्कल में है थोड़ा सा, और वो इमेजिन करिए आप, और उसका कलर लाइट कलर रखिए, या तो येलो हुआ, गो और वाइट हुआ, लाइट पिंक हुआ, ठीक है, इस तरीके के कलर्स रखिए आप, है ना, उनके। और आप प्रे कीजिए कि आप मतलब प्रे कीजिए universe को कि मैं अपने सारे बिलीव्स, सभी ट्रस्ट, जो भी मेरे बिलीव्स हैं, जो भी ट्रस्ट हैं आप पे, ठीक है, या एंजल्स पे, या जिस भी तरीके के पॉजिटिविटी मेरे भीतर है, मैं वो सभी पॉजिटिविटी और वो सभी बिलीव्स को अपने इस ऑरा को लॉक करने के लिए मैं जो प्रोटेक्शन बबल तैयार कर रहा हूँ उसमें वो सारे बिलीव्स और ट्रस्ट दे रहा हूँ, ठीक है, और मैं उससे उसे और स्ट्रॉन्ग बनाना चाहता हूँ, जिससे कि आ, मेरी जो ऑरा है वो लॉक हो जाए। जब भी मैं ऑरा लॉक करना चाहूँ अपना, या फिर जब भी मैं प्रोटेक्शन शील्ड या प्रोटेक्शन बबल का यूज़ करना चाहूँ, ठीक है? और इस तरीके से करके आप उस प्रोटेक्शन बबल को तैयार कर सकते हैं, ठीक है? और फिर आप उसमें एंट्री कैसे करेंगे फ्रेंड्स ये भी बता देती हूँ। एक बार बनाना होता है आपको ये, और जिस भी कलर का आप तैयार कर लोगे, पहले तो डार्क कलर यूज़ नहीं किए जाते हैं, और जिस भी कलर का तैयार कर लोगे वो कलर ही आपको लाइफ टाइम यूज़ करना है, ठीक है? एक्चुअल में ऐसा इसलिए करना पड़ता है फ्रेंड्स क्योंकि वो जो एक कलर होता है और जो बबल आपने तैयार किया होता है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी होती है उसकी एनर्जी, ठीक है? आपके सारे बिलीफ्स उसमें जा चुके होते हैं, तो आप बार बार कलर चेंज करेंगे तो आपकी पावर्स ही मतलब लॉस्ट होंगी उससे, उस वो उतना स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाएगा, ठीक है? ये चीज़ होती है फ्रेंड्स। ये एक बार बनाना होता है, उसके बाद तो फिर आपको जस्ट इमेजिन करना होता है उस बबल को, देन आपको ये इमेजिन करना होता है कि जो आपकी ऑरा है, आइज़ क्लोज करके आपकी जो सोल है वो उस बबल के अंदर एंटर करती है, देन वो लॉक हो जाती है, ठीक है? आप उसे लॉक कर लेते हैं और वो ट्रांसपेरेंट है, बबल जो है वो ट्रांसपेरेंट है, और वो ट्रांसपेरेंट होने की वजह से क्या हो रहा है कि बाहर से आपको ऐसा दिखेगा जब आप इमेजिन करेंगे कि आपकी जो सोल है वो उसके भीतर योगावस्था में बैठी हुई है, ठीक है? इस तरीके से आप उसको इमेजिन करेंगे ये वाली चीज़, ठीक है? जैसा कि आप वीडियो में देख पाएंगे कि वो इस तरीके की कुछ आपको महसूस होगी, ठीक है? ये होता है प्रोटेक्शन बबल तैयार करना, और आप इसको एक तो खाने के वक्त, एक रेस्ट टाइम में और एक मेडिटेशन टाइम में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? ये तो हो गया आपका प्रोटेक्शन शील्ड कैसे बनाते हैं। प्रोटेक्शन शील्ड, प्रोटेक्शन बबल, ये सब एक ही होता है फ्रेंड्स। ऑरा लॉक करने का तरीका भी यही होता है। अब मैं बात करती हूँ कि ऑरा ओपन कैसे की जाती है, अनलॉक कैसे किया जाता है। तो अनलॉक भी ऐसे ही किया जाता है फ्रेंड्स कि जब आप अनलॉक कर रहे हो तो आइज़ क्लोज करें और इमेजिन करें कि आप की जो सोल है उस बबल से आप उसको बाहर की तरफ आ, मतलब आ, थोड़ी सी प्रेयर से और universe से, एंजल से करके उसको बाहर की तरफ उस बबल से बाहर कर रहे हैं, ठीक है? ये चीज़ हो रही है, वो बाहर आ रही है, ये वाली चीज़ है, ठीक है? तो वो अनलॉक हो जाती है, ये चीज़ काफ़ी इजी था, ठीक है? इससे भी पहले आ, कई वीडियोस में मैं आप लोगों को ये चीज़ बता चुकी हूँ। अब फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताती हूँ कि हीलिंग कैसे की जाती है। हीलिंग फ्रेंड्स, हीलिंग कई तरीके की होती है, पहली बात तो, ठीक है? लेकिन आपको अपने इश्यूज़ को हील करने के लिए हीलिंग करनी होती है तो वो मेडिटेशन में जैसे आप बैठते हैं, ठीक है, उस तरीके से बैठिए और आपका जैसे एंगर का इशू है, ठीक है, एंगर का, फियर का, ये जो भी इशू है, ठीक है, आप जिस भी इशू को हील करना चाहते हैं उस इशू को पहले समझ लीजिए। फियर का इशू कैसे आता है, एंगर का इशू कैसे आता है, ये सारे इश्यूज जो है वो आपके जो भी आ, अब तक लाइफ रही है आपकी, ठीक है, बर्थ बर्थ के बाद, उसके बाद जो भी अप्स एंड डाउन्स या जो भी सिचुएशन बनी, जब भी आप एंगर आपको करना था आपने नहीं कर पाया, ठीक है, या फिर जब भी एंगर आपको करना था बट नहीं कर पाया, ठीक है, कुछ बोलना था बट नहीं बोल पाया, या कोई भी सिचुएशन ऐसी रही जो कोई बात आपके मन में रह गई या कोई भी चीज़ इस तरीके की रही, तो वो फियर बन के या फिर एंगर बन के आपके भीतर रह जाता है। और फिर क्या होता है, कोई भी छोटी बड़ी सिचुएशन होती है आपको वो एंगर या फियर जो है वो आपको सताने लगता है, ठीक है, ये चीज़ होती है। तो ईगो हुआ, ये सारे बड़े बड़े इश्यूज़ हैं, इनको हील करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इमेजिन करना होता है आपको, ठीक है, मेडिटेशन टाइम में आप बैठिए और इमेजिन कीजिए बर्थ के बाद आपको ऐसी कौन-कौन सी सिचुएशन बनी जब सबसे ज़्यादा गुस्सा आया था आपको। एंगर का इशू हील करने के लिए मैं आपको बता रही हूँ, तो वो वाला टाइम को, उस सिचुएशन को पिक्चराइज करना है। देन अपनी उस टाइम की जो सोल है, ठीक है, इनर चाइल्ड को हील करना है। तो उस टाइम की जो सोल है उससे जो भी आपको कहना है उससे कहिए, अपने दिल की जो भी चीज़ कहनी है, क्योंकि तब के टाइम में और अब के टाइम में बहुत फ़र्क है आपके, ठीक है। तब की अंडरस्टैंडिंग में अब के, अब की अंडरस्टैंडिंग में बहुत फ़र्क है। तो आप उससे बातचीत करिए, ठीक है। अगर आपको पर्जिंग करने का मन कर रहा है, मीन रोने का मन कर रहा है, तो वो रोइए, ठीक है। ये हीलिंग करनी है आपको, ठीक है। और आपको उसको बताना है अपने इनर चाइल्ड को, इनर सोल को कि यस, जो भी सिचुएशन थी, जैसी भी थी, मैं अब uh, जो भी मेरे को गुस्सा था, जो भी एंगर था, मैं उसको हील करना चाहता हूँ। और universe और एंजल से प्रे कीजिए उस वक्त, ठीक है। और उस आ, उस तरीके की जितनी भी घटनाएं हैं ना, इस तरीके से आ, जैसे कहते हैं ना स्टेप टू स्टेप, जैसे आपके ईयर्स चलते हैं, वन ईयर टू ईयर, जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है, ठीक है, चाहे आप जिस भी उम्र में हो आज, तब तक के सारे इश्यूज़ को इस तरीके से एंगर के हील कर सकते हैं आप, ठीक है। ऐसे ही कई सिचुएशंस होती हैं जो एंगर भी उससे जुड़ा हुआ होता है, फियर भी उससे जुड़ा हुआ होता है। तो फिर फियर के इशू पे जब आप काम करते हैं तो फियर फियर शब्द को प्रे में ज़्यादा यूज़ करते हैं आप, ठीक है। और देन आपके दिमाग में ये चीज़ होती है कि यस, आप फियर पर काम कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ हो रही होती है। लेकिन फ्रेंड्स आपको एक चीज़ और बता देती हूँ मैं, ये जो इश्यूज़ हील किए जाते हैं इसका सेशन लेने से कोई फ़ायदा नहीं है, पहले तो ये सुन लीजिए।
कोई भी सेशन आपको ये संतुष्टि नहीं दे सकता एक डेढ़ घंटे के भीतर कि आपका जो इशू है वो हील हो चुका है। यस, आपको हीलिंग मिलती है तो आप हल्का फील करते हैं, तो उससे क्या होता है, आपको ये महसूस होने लगता है मैं बहुत हल्का फील कर रहा हूँ, मैं बहुत मुक्त फील कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन वो कुछ एक टाइम पीरियड के लिए होता है, ठीक है, क्योंकि आपका जो इशू है वो तो हील होता नहीं है, वो भीतर रहता है और वो इशू आपको हील करना होता है और वो इशू एक दिन में हील नहीं होता है फ्रेंड्स। इसके लिए लोग आ, वो जो इशू है फ्रेंड्स वो एक दिन में हील नहीं होता है, उसको आपको कई बार सेवन डेज़, फोर्टीन डेज़ और मतलब इस तरीके से आ, मतलब आगे डेज़ में प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है। जब अगर आपका इशू हील हो जाएगा ना तो आपके साथ क्या होगा, जब भी आप ट्रिगर होंगे आपका एंगर का इशू ख़त्म हो जाएगा। आप फील करेंगे कि आपका जो एंगर है वो हल्का हो चुका है। अब वो आप ना जो बात बात पे ये चीज़ होती थी ना आपके साथ, बहुत जल्दी से आ, कुछ भी हो जाना, मतलब अंदर से बहुत जल्दी गुस्सा और ये सारी चीज़, वो हील हो चुकी होगी, ठीक है, बहुत हल्की हो चुकी होगी, बहुत लाइट हो चुकी होगी, ठीक है। उसी तरीके से आप फियर के इशू को भी आप हील कर सकते हैं, ठीक है। जब ऐसा करेंगे तो आप खुद ही टेस्ट कर पाएंगे कि जब भी आपको ट्रिगर्स मिलेंगे, universe खुद हेल्प करते हैं कि आपको ट्रिगर्स जो देते हैं वो उससे टेस्ट ले रहे होते हैं आपका कि आपका ये इशू हील हुआ है या नहीं हुआ है अभी, ये वाली चीज़ वो कर रहे होते हैं, ठीक है। तो universe सबसे बड़ी हेल्प करते हैं आपकी इसमें, ठीक है। और जैसे कहते हैं ना, हमारे ट्विन जो है वो हमें सबसे ज़्यादा ट्रिगर करता है, साथ ही हमारे आसपास के जो लोग हैं, हमारे जो आसपास की सोल्स हैं, कार्मिक्स हैं, वो सबसे ज़्यादा ट्रिगर्स करते हैं। एक्चुअल में ट्रिगर्स फ्रेंड्स क्यों मिलते हैं? ट्रिगर्स इसलिए मिलते हैं आपको, आपका फिल्ट्रेशन किया जाता है, ठीक है। आपकी जो सोल ग्रोथ हो रही है उसमें कोई भी मतलब इशू ना रह जाए कहीं पे, ये इसलिए आपको आ, मतलब ये टेस्ट एग्ज़ाम्स चलते रहते हैं। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस मेरे पास आए कि ये कब तक चलने वाला है, मतलब ये कब तक चलता रहेगा, हीलिंग और ये सारी चीज़ कब तक, ट्रिगर्स कब तक चलेंगे। एक्चुअली फ्रेंड्स एक चीज़ बता देती हूँ, लाइफ क्या होती है। लाइफ फ्रेंड्स जो जीवन है वो यही होता है, अप्स एंड डाउन्स आपको मिलते ही मिलते हैं। लेकिन अगर आपको अप्स एंड डाउन्स, जैसे होता है ना मैथ में हमें कोई फार्मूला मिल जाता है और फिर उसके चाहे हज़ारों तरीके के सवाल आपको दे दिए जाएं, आप सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि आपके पास फार्मूला है, आपको याद है, तरीका पता है, आपको टेक्निक पता है किस तरीके से सॉल्व होना है। सेम उसी तरीके से होता है कि कितने भी ट्रिगर्स मिले, आप ट्रिगर्स आपको इतने ज़्यादा इस वक्त इसलिए भी मिलते हैं ताकि आपको प्रैक्टिस हो जाए लाइफ में कभी भी कोई भी अप्स एंड डाउन्स आए या कोई भी ट्रिगर मिले, आप बैलेंस्ड रहेंगे, ठीक है। आपको वो जो होता है ना, बहुत जल्दी दुखी हो जाना और ये सारी चीज़, वो ख़त्म हो चुकी होगी, ठीक है, ये चीज़ होती है। तो फ्रेंड्स आई फील मैं अगर बताऊँ मेरी INTENSE JOY फैमिली की जो इस वक्त की एनर्जी चल रही है वो एनर्जी बहुत हद तक बैलेंस है, बट उन्हें अपनी एनर्जी को स्ट्रॉन्ग करने की बहुत ज़रूरत है, बहुत ही ज़्यादा। थोड़ा सा भी ट्रिगर मिलता है वो अपना बैलेंस खोने लग जाते हैं और उनके भीतर तो ये रहता है कि हमने सरेंडर कर दिया है, बट एक्चुअल में होता क्या है, वो एनर्जी स्ट्रॉन्ग ना होने की वजह से कहीं ना कहीं वो हिल जाते हैं, ठीक है, ये चीज़ हो जाती है। तो आपको अपनी एनर्जी स्ट्रॉन्ग करने की बहुत ज़रूरत है फ्रेंड्स। साथ ही अपने आप को जितने भी इश्यूज़ हैं उनसे हील कर, उन हीलिंग करते रहिए। पता है क्या होता है, देखिए मैंने आपको बताया है डे टू डे जो लोग बैलेंस्ड भी है ना, जिन्होंने अपने सभी इश्यूज़ पे काम कर लिया है, वो लोग भी डेली टू डेली अपने डेली रूटीन की शाम में मेडिटेशन बैठते हैं, जब भी हीलिंग कर लीजिए, मंत्रा सुनते सुनते आप हीलिंग करिए अपनी। पूरा जो दिन का रूटीन है वो मॉर्निंग से याद करिए और रात तक का देखिए आपने कहाँ किसी से ट्रिगर हुए या कोई फाइट हुई या कुछ भी हुआ, आप हील कर दीजिए उसको। तो फिर ये जो है ना कर्मा बैगेज हमारा इकट्ठा हो जाता है, ये होगा ही नहीं कभी भी, ठीक है। आप बहुत हल्का फील करेंगे, बहुत मुक्त फील करेंगे, बहुत खुश फील करेंगे, लाइट फील करेंगे, ये चीज़ होती है। हीलिंग से बहुत लाइट फील करते हैं हम, बहुत ज़्यादा, ठीक है, ये चीज़ होती है। तो ये तो बहुत ज़रूरी था आप लोगों को बताना मेरे लिए, ठीक है। और एक बात फ्रेंड्स, हीलिंग मेडिटेशन इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि आपकी सोल जब हल्का फील करेगी तो उसकी ग्रोथ जल्दी होगी। आप किसी गुब्बारे पे, अगर गुब्बारा है या फिर कोई मान लीजिए कोई पतंग है, ठीक है, और उस पतंग पे अगर भार रख देंगे तो क्या वो उड़ पाएगी? सेम इसी तरीके से होती है सोल। अगर वो बहुत ज़्यादा आपने उस पर लेयर्स ईगो की, इसकी, उसकी, ठीक है, सब तरह की लेयर्स उस पर रहेंगी तो वो मुक्त नहीं हो पाएगी, और वो मुक्त नहीं होगी मीन आपको भी अंदर से सफोकेशन, फ्रस्ट्रेशन फील होगी, ठीक है। ये सारे फियर, एंगर, ईगो, ये सारे इशू आपके भीतर रह जाएंगे कहीं हद तक, और आप अपने जो थर्ड आई है जो आपकी, वो एक्टिव हो, होने के बाद भी ब्लॉक हो जाएगी वापस से, ठीक है, क्योंकि आप उस क्लैरिटी को नहीं देख सकते, ठीक है, उस क्लैरिटी तक नहीं पहुंच सकते, ये चीज़ होगी आपके साथ। तो जितना हल्का रहेंगे उतना अच्छा है। और खाली ग्लास को फ्रेंड्स भरा जा सकता है, बट भरे ग्लास को खाली नहीं किया जा सकता, बहुत वक्त लगता है उसको खाली करने में। जैसा कि आप लोग कर रहे हैं अभी कर्मा बैगेज अपना क्लियर करें तो आप देख पा रहे हैं कि कितना कुछ है जो आपके सामने उभर उभर के आ रहा है, ठीक है, ये चीज़ है। चलिए फ्रेंड्स, आप लोगों को मैंने बता दिया है जहाँ तक, ठीक है। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, खुश रहिए, हैप्पी रहिए, टेक केयर फ्रेंड्स, मिलते हैं।